नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? आपके जो पार्टनर हैं या पार्टनर के अलावा भी कोई एक ऐसा इंसान है या आप कुछ ऐसे लोगों को जानते हो जो लोग आपकी बिल्कुल भी कद्र नहीं करते, आप उनके लिए सब कुछ करते हैं लेकिन वो लोग आपकी कद्र नहीं करते हैं। तो अपने आप से ना ये सवाल पूछिए कि वो लोग जो हैं वो सिर्फ आपकी कद्र नहीं करते हैं और कोई ऐसे लोग हैं जिनकी वो कद्र करते हैं? हंड्रेड परसेंट मैं श्योरिटी के साथ यहाँ पर ये वाली बात कह सकती हूँ, वो इंसान और बहुत सारे लोगों की कद्र करता होगा, आपकी कद्र वो नहीं करते हैं, क्योंकि इसकी वजह बहुत बड़ी आप ही खुद होते हैं। मैं बहुत सारे लोगों से जब सवाल पूछती हूँ कि आपने क्या-क्या ट्राई किया, तो उसके अंदर ना एक कॉमन मिस्टेक होती है जो मुझे मिलती है सुनने के लिए, वो ये होती है कि मैं जब उनसे पूछती हूँ कि क्या किया आपने उनको मनाने के लिए, उनको कन्विंस करने के लिए, पहली बात तो रूठे किस बात में है भाई, क्या हो गया, कोई लड़ाई हो गई, कोई चीज हो गई। तो ज्यादातर केसेस में ना जो लड़ाई झगड़ा होता है ना, वो सामने वाला इंसान इस तरीके से बना करके बैठ गया होता है कि अरे तुम कुछ नहीं हो मेरे आगे, और हम इस तरीके से बना करके बैठ गए होते हैं कि आप ही हो जो कुछ भी हो। तो जब मैं, मैं उनसे कन्विंस करने के तरीके पूछती हूँ तो उसके अंदर ना कुछ चीजें हैं जो कॉमन, जो मुझे अब तक सब में ही मिली हैं, ज्यादातर लोगों में वो चीजें मिली हैं, मतलब 99% लोगों में ना एक सेम चीज मिली है कि हमने बहुत बार ट्राई किया उनसे बात करने की, बहुत गिड़गिड़ाए, बहुत रोए, बहुत छटपटाए, बहुत ट्राई किया, जो कि मुझे लगता है स्टार्टिंग में बुरा भी नहीं है। हम पूरी कोशिश करते हैं कि हम किसी रिश्ते को बचाने के लिए कुछ भी करें, ठीक है। हम रो लिए हैं, हम छटपटा गए हैं, हमने पूरी तरीके से ट्राई कर लिया है, हमने अपनी हर कोशिश कर ली है, लेकिन अब इससे होता क्या है, ये ठीक है इनिशियल अगर स्टेज चल रही है, चीजें वहां पर खराब है और वहां तक ये हो रहा है तो ठीक है, कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा रो सकते हैं, आप उन्हें मनाने की कोशिश कर सकते हैं, आप उन्हें कॉल्स कर सकते हैं, मैसेजेस कर सकते हैं, मैसेज पर कन्विंस करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन देखिए ये बहुत ज्यादा ना हो जाए। मतलब आपने दो बार, चार बार, छह बार, दस बार कर लिया, बस करिए, इसके बाद चुप हो जाइए, एकदम शांत रहिए। Because इसमें क्या करते हो ना आप, आप सामने वाले को ये चीज बता रहे होते हो कि आप ही हो उनकी लाइफ में जो हो, आप खुद कुछ हो ही नहीं उनके बिना, वही आपके लिए सर्वोपरि हैं, वही आपके लिए इस दुनिया में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वही हैं जो कुछ भी हैं। आप इतना ज्यादा रो रो करके ना, इतना ज्यादा तड़प तड़प करके ना उनको ये दिखा देते हो कि अगर उन्होंने आपको नहीं पाया तो पता नहीं आपका कितना बड़ा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि ये हमने करके दिखाया होता है उन्हें, जो कि इनिशियली सच में गलत भी नहीं है। हमारी ऐसी कंडीशन हो ही गई होती है कि हम ऐसा ट्राई करते हैं, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं उसको इतना ज्यादा बढ़ा देते हैं, कर कर के इतना बढ़ा देते हैं कि सामने वाले की नजरों में खुद को गिरा लेते हैं। ठीक है, आप अगर ये चाहते हैं कि आपने ये सारी चीजें कर ली हैं, अब भी सामने वाला आपकी कद्र नहीं कर रहा है ना, तो मैं कहूँगी कि यहाँ पर पूरी तरीके से एक फुल स्टॉप लगाएँ और अब देखें कि अब आपकी लाइफ क्या है, उसके बिना आपकी लाइफ क्या है। आप अपनी लाइफ में इस इंसान को बिना देखे कैसे काम कर सकते हैं, किस किस एरिया में काम कर सकते हैं, कहाँ कहाँ अपने आप को ऊपर उठा सकते हैं, कहाँ कहाँ अपनी ग्रोथ पर काम कर सकते हैं, आप अपने माइंडसेट पर किस तरीके से काम कर सकते हैं, आप अपने शरीर पर किस तरीके से काम कर सकते हैं। आपने उनके लिए जो कुछ भी किया है ना, यकीन मानिए इस पूरी दुनिया में कोई दूसरा इंसान उनको मिलेगा नहीं जो ये करेगा जो आपने किया है। लेकिन जब आपका इस तरीके से दूर जाना हो जाता है, आपका रोना धोना, छटपटाना, उनके सामने गिड़गिड़ाना पूरी तरीके से बंद हो जाता है, तब जाकर के वो आपको मिस करने लगते हैं, आपकी कद्र होने लगती है, आपके होने का ना होने का एहसास होता है। लेकिन आप हो और तब भी नहीं हो, आप छटपटा छटपटा के वहाँ होने की कोशिश कर रहे हो, लगातार कर रहे हो, महीनों तक कर रहे हो, तो फिर आपकी कद्र जो है वो पूरी तरीके से खत्म हो जाती है। सामने वाला कहीं ना कहीं इस बात को एकदम क्लियरली समझ चुका होता है कि आप उसके बिना कुछ हो ही नहीं, और आप ये खुद भी मान चुके होते हो कि आप उस इंसान के बिना कुछ हो ही नहीं। तो अब उस इंसान को ये दिखाने का समय आ जाता है कि आप उसके बिना संपूर्ण इंसान हो, पूरी तरीके से पूर्ण हो। आपको ईश्वर ने पूरा पैदा किया है ना, आधा आधा हिस्सों में तो पैदा नहीं किया है ना। सिर्फ अट्रैक्शन की वजह से, सिर्फ रिलेशनशिप की वजह से, सिर्फ सामने वाले को प्यार करने की वजह से, सिर्फ एक अटैचमेंट की वजह से हमने खुद को खोया है ना। ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आपको नहीं रहना, कोई जबरदस्ती नहीं है। अब मैं करूंगी भी नहीं, अब मैं करूंगा भी नहीं, it is fine. और निकल जाइए वहां से। जब आप निकलते हैं ना, तब आप कद्र पा पाते हैं, तब सामने वाले इंसान को आपकी कद्र होती है, क्योंकि वो उस इंसान को अब खोजना शुरू करता है जो आपके जैसी चीजें करे। आपके जैसा ही क्यों? क्योंकि आप बेहतरीन हैं और ये वो भी जानते हैं कि आपके जैसा कोई नहीं मिल सकता। लेकिन क्योंकि आप अपनी ही नजरों में गिरते जा रहे हैं, आप अपनी ही कद्र खोते जा रहे हैं, तो फिर सामने वाला आपकी कद्र क्यों करेगा? आप अपने आप को जिस भी तरीके से ट्रीट करवाना चाहते हैं, उस तरीके से अगर आप अपने आप को ही ट्रीट नहीं करते हैं तो सामने वाला भी नहीं करेगा। इसलिए कद्र करिए आप अपनी, तब दूसरा इंसान आपकी कद्र करना शुरू करेगा। तो अपनी कद्र कीजिए, अपने आप को पूरी तरीके से खो मत दीजिए रिलेशनशिप के नाम पर। रिलेशनशिप के नाम पर आज हम लोगों ने अपने ही अंदर इतनी सारी बीमारियां, इतनी सारी टेंशन्स, इतनी सारी अजीब अजीब सी चीजें कर ली हैं, जिस वजह से हम आज खुद ही परेशानियों का शिकार हो रहे हैं। आपको सचमुच में लगता है कि ये प्यार है? अगर ये प्यार है ना, तो आपको गलत लगता है, क्योंकि ऐसा प्यार नहीं होता है।
आपका प्यार आपको आपकी कद्र करना सिखाएगा। आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को कभी भी वो ठेस नहीं पहुंचाएगा। आपकी इज़्ज़त उसके लिए उससे भी बड़ी चीज़ हो जाएगी। वो इंसान आपको ऐसे रखेगा। लेकिन वो तभी होगा जब आप ये सारी चीज़ें अपने लिए पहले करते होंगे। आप जो चाहते हैं वो आपको नहीं मिलता है, आप जो होते हैं वो आपको मिलता है, आप वही डिजर्व भी करते हैं। तो अगर हम अपने आप को बेइज्जत करा करा करके सामने वाले को पाने की कोशिश कर रहे हैं तो सिवाय बेइज्जती के कुछ भी नहीं मिलेगा। इसलिए बी केयरफुल। अगर आप चाहते हैं कि सामने वाला आपकी कद्र करे तो आप अपनी कद्र पहले खुद कीजिए, उसके बाद आप देखिएगा कि सामने वाला आपकी कद्र करना शुरू कर देता है। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all, tata.